हे गाइस, हेलो, हाय, सत श्री अकाल, नमस्ते। I hope आप सब लोग ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। आप सबका हमारे YouTube channel four in one में welcome है। और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक नाश्ते की recipe, मिनटों में बन के रेडी हो जाता है, मूली के पराठे। आइए बनाना स्टार्ट करते हैं।
मूली के पराठे यूँ तो हज़ारों तरीके से बनते हैं, बट जिस तरीके से मैंने बनाई, एक तो मिनटों में बन के रेडी हो जाते हैं। जैसे सुबह सुबह हमें जल्दी रहता है, कुछ नाश्ता भी हमें बनाना रहता है। आप इस तरीके से पराठे बनाओगे, आपका बहुत टाइम बचेगा और बहुत ही स्वादिष्ट ये पराठे बनते हैं। मिनटों में बन के रेडी हो जाते हैं, क्रंची बनते हैं। आइए इन्हें बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पे आटा लिया हुआ है और ये मैंने मूली को कद्दूकस कर लिया है, हरा धनिया कट किया है, एक ऑनियन फाइन चॉप कर लिया मैंने, जिंजर लिया है, ग्रीन चिल्ली, इन सबको मैंने फाइन चॉप कर लिया है। आटे के अंदर मैं यहाँ पे मूली ऐड कर दूँगी। मूली का मैंने पानी नहीं निकाला है, उसको हमें आटे के अंदर ही ऐड करना है, उससे गूंदना है हमें आटे को। इसमें जितना भी हमारे पास है हरा धनिया है, ऑनियन वगैरह, सब इस आटे के अंदर ऐड कर देंगे। मैंने ऑनियन को फाइन चॉप किया है, ग्रीन चिल्ली को, जिंजर को, सबको इसमें हम ऐड कर देंगे। और अभी इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे, स्वाद के अनुसार सॉल्ट, रेड चिल्ली पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला पाउडर और थोड़ा सा हल्दी पाउडर, अजवाइन ऐड करना है थोड़ा सा। और इन सबको अभी मिक्स कर लेना है आटे के अंदर। और पानी अभी नहीं डालेंगे पहले, क्योंकि मूली के अंदर बहुत सारा पानी है। पहले हमें मिक्स करना है, जितना पानी हमें ज़रूरत रहेगा थोड़ा थोड़ा करके इसके अंदर पानी ऐड करना है। और मैंने हल्दी इसमें इसलिए ऐड किया है, एक तो कलर अच्छा आता है उससे और हमारी हेल्थ के लिए हल्दी अच्छा रहता है। थोड़ा थोड़ा पानी इसमें ऐड करेंगे और एक स्मूथ सा डो लगा के रेडी कर लेंगे। जैसे नॉर्मली आप रोटी का या पराठे का आटा लगा के रेडी करते हो, सिर्फ हमें वैसा ही यहाँ पे ये लगाना है। आटा बन के रेडी हो गया, मैं फटाफट से इन्हें सेक लेती हूँ। थोड़ा सा आटा ले लीजिए और सिंपल है रोल कर लीजिए। ये बहुत ही अच्छे से रोल हो जाता है, बहुत ही सिंपल है, आप इसे इजीली रोल कर पाओगे। स्मूथ सा डो लगा के रेडी करना है और तवा रखिए और स्लो गैस पे इनको पका लीजिए। फ्लेम को हमें लो ही रखना है, फास्ट फ्लेम पे, वरना ये जल जाएंगे। मैं इसी तरीके से सारे पराठे रोल कर लूँगी।
और सुबह सुबह नाश्ते में खाइएगा दही के साथ, चाय के साथ, आप इन्हें किसी के भी साथ खा सकते हो, बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं ये। पराठे में मैंने रिफाइंड ऑयल का यूज़ किया, आप चाहो तो इन्हें बटर में भी सेक सकते हो, बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं बटर में भी, बट खाइएगा गरम गरम, बिलीव मी बहुत ही स्वादिष्ट बने थे ये। लुक एट दिस, कितना अच्छा कलर आया है ना, क्योंकि मैंने इसमें हल्दी ऐड किया था। और स्लो गैस पे हमें इस तरीके से सेक लेना है। आप इन्हें बच्चों को दही के साथ दे सकते हो, बच्चों को बहुत ही पसंद आते हैं इस तरीके के पराठे। मैं इसी तरीके से सारे बना के कंप्लीट कर लूँगी। और आप इन्हें टिफ़िन के अंदर भी रख सकते हो। और गरम गरम चाय के साथ तो ये बहुत ही अच्छे लगते हैं, तो आप सुबह में बनाइएगा और गरम गरम चाय के साथ इन्हें एंजॉय कीजिए। इस तरीके से हमें सेक लेना है स्लो फ्लेम पे पलटते हुए। लुक एट दिस, कितना अच्छा कलर आया है ना। और हमारे पराठे बनके रेडी हो गए। अभी मैं इनको सर्व कर लेती हूँ। मैंने ये दही के साथ सर्व किया है, आप चाहो तो इन्हें चाय के साथ, सॉस के साथ, चटनी के साथ या किसी के भी साथ, मैंगो पीकल के साथ, किसी के भी साथ आप इनको खा सकते हो। बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं ये।
पराठे बहुत ही स्वादिष्ट बने थे, आप ज़रूर से बनाइएगा, ये recipe पसंद आएगी आपको। आप नाश्ते में बना के भी खा सकते हो, बहुत ही अच्छे थे। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को subscribe कीजिए। Thank you for watching.